परवाणु के टीटीआर रिजॉर्ट होटल के समीप एक हरियाणा रोडवेज की बस तेज रफ्तारी के चलते अनियंत्रित होकर सड़क में पलट गई। एएसपी अशोक वर्मा ने की है पुष्टि। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि आज करीब साढ़े सात बजे शाम को ये घटना घटित हुई है, जिसमें हरियाणा रोडवेज की बस एक सड़क के बीच अनियंत्रित होकर पलट गई। ये बस शिमला से चंडीगढ़ की तरफ जा रही थी, जिसका number H R six eight A nine seven seven zero है, जिसमें करीब 20 से 25 लोग सवार थे, जिनमें से कुछ सवारियों को चोटें आई हैं। इन सभी घायलों को मौके से उपचार हेतु ईएसआई अस्पताल परवाणु ले जाया गया है, जहां पर इन सभी का इलाज चल रहा है। वहीं पुलिस ने घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई है और घटना के कारणों की जांच में जुटी है। वहीं सभी घायलों को जो है ईएसआई अस्पताल पहुंचा दिया गया है, जहां पर सबका इलाज चल रहा है। गनीमत ये रही कि इस दुर्घटना में किसी भी तरह का कोई भी जानी नुकसान अभी तक नहीं हुआ है।